हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स मिसिस कोली की तरफ से प्यार भरा नमश्कार सच्छियाकाल अदाब दोस्तो एक बर मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेस्पी के साथ आज हम बनाने वाले हैं आटे का हलवा यह आप इसे कड़ा प्रशाद भी कह सकते हैं जो हमें गुर्दवारे में मिलता है बिल्कुल वही आज हम बना कर त्यार करेंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनने वाला बिल्कुल नए तरीके से आज हम बनाएंगे तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना तो यह देखिए फ्रेंड्स मैंने यह समान लिया है बिल्कुल परफेक्ट रेशो के साथ मैं आज आज आपको बताने वाली हूँ कि हमें किन किन चीजों की जरूरत है और कितनी जरूरत है तो यह देखिए मैंने कटोरी के हिसाब से लिया है एक कटोरी देसी घी मैल्टिट देसी घी ले रही हूँ साथ में हमें चाहिए एक कटोरी ग्यहूं का आटा इसे मैंने अच्छी तरह से छान लिया है, छान कर ही आप आड़े का इस्तमाल कीजिए साथ में मुझे चाहिए एक कटोरी चीनी यानि कि हम मात्रा जो ले रहे हैं, एक कटोरी घी, एक कटोरी आटा और एक कटोरी चीनी साथ में हमें चाहिए पानी तो पानी की मात्रा हम रखेंगे दो कटोरी इसी कटोरी के हिसाफ से हम दो कटोरी लेंगे पानी तो एक कटोरी घी, एक कटोरी आटा और एक कटोरी चीनी और दो कटोरी पानी तो स्टार्ट करते हैं से बनाना तो यह देखिए पैन मैंने रख दिया है और पैन में मैंने डाल दी है एक कटोरी चीनी अब डालेंगे इसमें दो कटोरी पानी तो यह दूसरी कटोरी भी मैंने डाल दी है इसमें अगर आप कप के हिसाब से लेंगे तो आप उसी कप के हिसाब से ही सारी चीजें यूज कीज तो इसे अच्छी तरह से मैल्ट होने देते हैं चीनी को तो यह देखिए चीनी अच्छी तरह से मैल्ट हो रही है और इसे मैल करके एक बॉल आने देंगे बस तभी तक हमें इसे पका नहीं को शुग मुद्ध बइलकर를 क्सट करें ऑसी पकाना है इसे रख देते हैं, साइड पर cover करके और इस gas पे रखेंगे कड़ाई तो कड़ाई मैंने रख दी है, इसमें डाल देते हैं melted घी जो मैंने 1 कटोरी के करीब लिया है अब हम इसमें डालेंगे ग्योंका आटा डाल देते हैं इसमें और इसे अब हमने भुनना है, तो भुनने के लिए हमें जो gas की flame है, वो low to medium रखनी है, मतलब high flame पर इसे हम नहीं भुनेंगे, medium flame पर भी नहीं भुनेंगे, low to medium flame पर इसे अच्छी तरह से भुनेंगे, धीरे धीरे ही ये भुनेगा और इसका flavor बहुत बढ़ जाएगा, और भुनता जाएगा इसका color change होता जाएगा, तो ये देखिए, हलकाल का color इसका change होना start हो चुका है, आप देखि रहे हैं, घी उपर आना start हो चुका है, ये जो जाग है, ये घी ही है, तो भुनते हैं इसे और अच्छी त्रह से, ये देखिए हल कासा color change हो गया इसमें और हल केल की खुश्बू भी आनी start हो चुकी है बस आपको जो ratio है वो बिल्कुल perfect रखनी है तो आप परशाद बहुत बढ़िया बना सकते हैं तो ये देखिए आप color देखिए इसका color कितना change हो गया है पर अब ये थोड़ा सा और भूनना है तो आप देखिए अब color इसका बिल्कुल golden color हो चुका है पस इससे ज्यादा हम इससे और नहीं भूनेंगे नहीं तो ये ज्यादा dark हो जाएगा तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने sugar सिर्फ बनाया है थोड़ा थोड़ा इसमें add करते जाएंगे और इससे चलाते भी जाएंगे तो थोड़ा थोड़ा करते ही सारा sugar सिर्फ हम इसमें add कर देंगे तो मैं अभी बाकी कभी डाल दूँगी इसमें तो सारा sugar सिर्फ मैंने इसमें डाल दिया है और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से आटे ने सोक लिया है शुगर सिर्फ को और ये कितना अच्छी तरह से कड़ाई भी छोड़ने लग गया ये देखिए कितना बढ़िया हमारा हलवा बन कर त्यार हो गया है आटे का तो आप देख रहे हैं ना इसमें पानी की मात्रा भी बिल्कुल परफेक्ट है घी भी बिल्कुल सही है और आटा भी बिल्कुल अच्छी तरह से भून चुका है तो आटे का हलवा हमारा बहुती टेस्टी बन चुका है, कड़ा परशाद हमारा बेलकुल परफेक्ट बना है, तो आप भी इस तरह से अपने घर पर जिरू ट्राइ कीजिएगा, तो डाल लेते हैं इसे एक बोल में, कलर भी देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, इससे डार कलर नहीं होना चाहिए, नहीं तो वह देखने में भी अच्छा नहीं लगता, तो आप इसका टेक्श्चर देखिए, कलर देखिए कितना बढ़िया आया है, देख रहे हैं आप, तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लग तो एक और नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाइबाई